प्रियों विद्यारतियों आज हम जो टॉपिक सुरू करने जा रहे हैं और जिस विद्वान के बारे में हम बात करेंगे वो विद्वान एक ऐसा विद्वान है जिसकों कि समास्थास्त्र के जनक के रूप में भी जाना जाता है हलंकि आपके कह सकते हैं कि समास्थास्त्र के जनक के रूप में अगष्ट कॉम्ड का नाम ही सरव प्रसम आता है जो कि फ्रांसी सी विद्वान थे लेकिन बहुत से विद्वान है जो कॉम्ट के साथ में स्पेंसर, दुर्खी और वेबर को भी उत्रा ही समासासर का प्रारभिक जनम जाता है जनक के रूप में समझते हैं जितना कि कॉम्ट को माना जाता था और विद्वान ही कॉम्ट थे और फ्रांसी सी विद्वान ही इस विद्वान की बात जिसके हम बात करें इमाईल दुकिम वो भी फ्रांस के ही थे और कॉम्ट ने जितना भी समासास्त्र को एक विशे के रूप में एक अलग विशे के रूप में एक समासास्त्र विज्यान के अध्यन के विशे के रूप में प्रस्तुत करने का जो प्रयास किया था उसको धरातल देने का जो काम है उसको तो प्लेटफॉर्म देने का जो काम है उसकी नीव भरने का जो काम है उसको आगे बढ़ाने का जो काम है तो सारा का सारा दुर्खिम का है दुर्खिम नहीं कॉम्ट के उस महत्व कॉम्ट के उस बात को समझते वे समासास्त्र को एक वेग्यानिक धरातल प्रदान किया समासास्त्र अध्यानों में वेग्यानिक विधी के प्रयोग प्रादिक से अरिक बल दिया तो एक तरसे ये समझे लिये जिस वक्त दुरखिम समाज सास्तर के अध्यन के एक विध्यारती के रूप में जब आए थी उस वक्त समासास्त्र अपनी बाली आवस्ता में था और दुर्खिम ने ही उसको एक थोस वेग्यानिक अजिन पड़ती और व्योसित विशेवस्तू परदान करने के में प्रमुख योगदान दिया था इसलिए एमाईल दुर्खिम को भी बहुत ज़्यादा महतों दिया जाता है समासास्त्र के अंत्रक्त जैसा कि मैंने कहा कि वो भी एक फ्रांसी सी विद्वान थे जिनका जन्म पदर अप्रेल 1858 में फ्रांस में ही एपिनल नामक कस्बी में हुआ था और बहुत अच्छे सनातक के रूप में कौम्ट वो पैचाना जाता था कौम्ट ने अपने अध्यान में सबसे बड़ा जो उनका योगदान रहा वो योगदान रहा जैसा कि मैंने अभी पहले ही कहा समासास्त को ठोश वेग्यानिक अध्यान परती या अध्यान विश्यवस्तू प्रदान करने का काम समासास्त को ठोश अध्यान परती क्योंकि किसी भी विज्यान के पीछे विज्यान बनने के पीछे उसकी अध्यान परती ही चिम्यदार होती है उसकी विश्यवस्तू इंपॉर्टन नहीं है हमने फस्तिर में ही पढ़ लिया था कि कोई भी विशे अपने आप में विग्यान तभी कहलाता है जब कि उसकी अध्यान पदती उसकी अध्यान की प्रणाली उसके अंतरकत किया जाने वाली खोज एक वेग्यानिक पदती के माध्यम से होता हो तभी हम उसको समासास्त्र उसको हम जो है वेग्यानिक अध्यान पदती कहेंगे इस रूप में अगर हम देखें तो सीधी सी बात ये है कि समासास्त्र भी एक वेग्यानिक पदती एक अध्यान पदती के रूप में डवलप करने का जो काम है उसको बढ़ाने का जो काम है वो दुर्खिम ने किया था अब यहाँ पर आज हम सबसे पहले दुर्खिम के स्रम विभाजन के टॉपिक लेबर डिविजर आफ लेबर इन सोसाइटी यह उनकी पुस्तक का भी नाम था और इसी के आधार पर उनको पीएसदी भी मिली थी उनको पीएसदी के जो उपादी मिली थी वो इसी आधार पर मिली थी तो हम स्रम विभाजन के ओपर दुर्खिम ने क्या कहा उसके ओपर हम चर्चा करेंगे साथ ही साथ में सामाजिक सूधरता का भी सिद्धान्त जो है जो दुर्खिम ने कही थी यह जो सामाजिक सूधरता है या सोशल सूधरता है जिसको हम इंगलिस पर कहते हैं दुर्खिम ने सम्भी भाजन को समझाते हुए सामाजिक सूधरता की बात कही थी एक और चीज मैं यहाँ पर इसपस्ट कर दूँ और जैसा की दुर्खिम की पहली लाइन ही यहाँ पर लिखी वी है और मैंने सबसे पहली लाइन ही यही लिखी है कि सम्भी भाजन सामाजिक सूधरता का प्रमुक आधार है यानि की दुर्खिम यह मानते थे कि समाज में जितने भी कार्य किये जाते हैं जितने भी विवस्थाएं बने हुई है जितने प्रकार के भी कारिक करने के तरीके है जितने भी चीजे जो भी सामजिक प्रक्रियाएं है उस सारी प्रक्रियाएं तभी बनती है तभी विद्दमान रहती है तभी लागू रहती है तभी जीवित रहती है जबकि वो समाज के क किसी ना किसी उद्देश्य की पूर्ती करती हूँ बगैर हितों के पूर्ती के बगैर समाज के उद्देश्य की पूर्ती के समाज में कोई भी चीज टिकी भी नहीं रह सकती है जिसको हम कहते हैं यह तो फालतु है फालतु कुछ भी नहीं है सुसाइटी में जो कुछ भी चीजे बनी है अच्छी या बुरी ये बहुत बात की बात है दुर्खिम का ये अटूट विस्वास था कि वह समाज के किसी ने किसी अदेशिय या हिट की पूर्टी करती है तब ही जाकर वो समाज में विद्धवान गहती है और कहीं न कहीं इस रूप में दुर्खिम ने अपराद को भी जम समाजी तच्छों की बात करेंगे सोशल फैक्स की बात करेंगे दुर्खिम ने अपराद को भी सामाने समाजी तच्छे के अंटर्गत ले लिया था कि हम बात में चर्चा करेंगे जब कभी भी इस वे उपर टॉपिक आएगा तब हम बात करेंगे सब बहुत है उसक्त तक हमारी क्लासेज हो जाए और हम आमने सामने बैठ कर इस पर बात करें तो इस चीज से आप सिर्म विभाजन जो है वो सामरिक सूद रड़ता का प्रमुक आधार है दुर्खिम ने अपनी प्रसिज पुस्तक समाज में इस्रम विभाजन में लिखा है कि स्रम विभाजन का प्रकारिय समाज के अस्टिक्तों से संब्दित किसी नैतिक्ता की पूर्ती करना है बहुत इस्पश्ट तोर पर दुर्खिम ने कहा है कि समाज में स्रम विभाजन जो उनकी पुस्तकी उसमें लिखा है इस्रम विभाजन का जो प्रकारिय है जो काम है समाज के अस्टितों से संबंदित किसी नेतिक्ता की पूरती करना है जब समाज के सद्शियों की संख्या और उनके पारस्विक संबंदों में वर्दी होती है तो समाज में इस्रम विभाजन में भी वर्दी होती है इस्रम विवाजन नहीं कि अलग अलग समाज के जो काम है वो अलग लोग आपसे बाट लें इस्रम विवाजन का मतलब बहुत साथ अंसा है हर वेक्ती है सारा का सारा काम कर नहीं सकता तो कुछ लोग कुछ काम कर लिए कुछ लोग कुछ काम कर लिए तो अस्रम विवाजन अपनाब में हो गया दुरकीन कहता है जब समाज में सदस्यों की संक्या और उसके पारशक्त संबंदों वर्दी होती है तो समाज में सम्विवाजन में भी वर्दी होती है और नए-नए वैवसाइक एंस समाजिक समू जन्म लेते हैं इन विविन समू के बीच एकता उत्पन करना समाज के एस्थित्व के लिए आवशक है तो कि समाज इकमें ये जो विविन समू उत्पन हो रहे हैं जो अलग-अलग कारियों में लगे वे हैं जिनका अलगलग खारी Śitr है जो अलगलग रूपों में अपना काम कर रहे हैं यदि इन में एकता उत्पन नहीं की गई तो समाज सही रूप में काममें नहीं कर पाएगा समाज का सित्र से नहीं बन पाएगा तो इन विबिन समों के बीच एकता उत्पन करना जो है समाज के स्थित्यों के लिए आउशक है एकता के अबाओं में समाज व्योस्ता और संतुलन कायम नहीं हो सकते अता विबिन समों के बीच एकता की आउशकता एक नैतिक आउशकता है इस्रम विभाजन समाज की नेतिक आउशक्ता की पूर्ती करता है और इसलिए मैंने यह आगे लिखा है कि और स्रम विभाजन का कारियर इसी नेतिक आउशक्ता की पूर्ती करना है पुरिये साथियों ये जो मैं आपको दे रहा हूँ मेरे जहां तक नॉलेज है जहां तक मैं उसको जब इसको दिखाया था ये सब बाते किताबों में से रिश्चित तोर पर ली गए ये लेकिन अलगलग किताबों में से मैंने बहतरी नोट्स आपके लिए तियार किये है जो मेरी समझ के हिसाफ से है तो सब्सक्राइब इससे बहतर कर पाए मैं ऐसा दावा नहीं करता कि आप मुझसे बहतर नहीं कर पाएंगे लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये बहतरी नोट्स है जो मैं आपको अवलवल करवा रहा हूं मैं पीडियेफ फाइल के रूप में भी इसको आपको देता हूं वीडियो में आप इसक्रेट स्क्राइब लेकि इसको आप अपनी नोट्स के रूप में इसको तयार कर सकते हैं तो एक बहुत अच्छा आपके लिए घर बैठे जैसा मैं हमेशा कहता हूं गंगाई जैसी स्थिया आपकी हो रखी है आप इसको बहुत धंग से पढ़ें ज्यान से पढ़ें कौपियों में इसको लिखें मुझे रखता है आपकी पढ़ाई इसे बहतर पहुत आएगी तो खुल मिलाकर आप इतना तो समझी गए होंगे कि स्रम विभाजन का जो प्रमुक कारिय था समाज में दुर्खिम मानते हैं कि स्रम विभाजन का प्रमुक कारिय समाज में सामाजिक सूधरता को बनाना है ये समाज की किसी आवशक्ता की पूर्ती के लिए नैतिक आवशक्ता की पूर्ती के लिए समाज में स्रम विभाजन बढ़ता है स्रम विभाजन ऐसे ही नहीं बढ़ गया आज वरतमान में आप देख लिए स्रम विभाजन का फल्सुरूप ये इस्ति हो गई है कि हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर बहुत जादा निर्भर हो गया है और यही निर्भरता सुधरता का निर्मान करती है सामाजिक एकता का निर्मान करती है और इसी को दूर्खिम स्रम विभाजन के आधार पर इस एक रुपता को इस सोशिल सॉलिडरिटी को इमाईल दूर्खिम स्रम विभाजन के रूप में कि किस प्रकार से स्रम विभाजन सामाजिक सूधरता में स्रम विभाजन भी एक प्रमुक जो है अपना रोल लिभाती है उस रूप में दुर्खिम इसको समझाने का प्रयाश करते है कि किस प्रकार से दुर्खिम ने बहुत गहनता से अध्यन करके ये देखा है कि समाज में स्रम विभाजन जो जिरे जिरे बड़ा है उससे समाज एक सूर्दरता में उत्रों तरफ रड़ी ही हुई है और समाज जो है एक दूसरे से और उग्यारा चुड़ा है हलाएंकि उन्होंने इस पूरे अध्यन में जो ऐसे समाज रहे प्रानभी समाज जिन में स्रम वाजन महुत कम आवस्ता में ताब वहाँ पर कैसी सूर्दरता थी और दूसरे समाजों में कैसी सूर्दरता है उसको समझाने का भी प्रयाज किया है हलाएंकि दूर्खिम ने कहीं पर यह नहीं कहा कि समाज जिन सूर्दरता का यह एक मातरा आधार है लेकिन उन्होंने समाजी सूर्दरता या सामाजी की एक रुकता को स्रम्भाजन की आधार पर समझाने का अपना प्रयाज़ु है वो जरूर किया है अब सामाजी एकता की स्वरूप में जनसिंक्या की आकार और स्रम्भाजन की स्वरूप की आधार पर परिवर्तन होते हैं जैसा जैसा समाज होगा जैसी जन सिंक्या के आकार होगा स्रमिभाजन का जो सोरूप हमारे सामने होगा उसी आधार पर सामधी एकता की इस्टी भी परिवर्टित होती रही सभी समाजों में एक जैसा हो नहीं सकता कई पर जन सिंक्या का आकार अलग है स्रमिभाजन का सोरूप अलग है तो वहां की सामाज की सती एक्ता की सती दोड़ी अलग होगी तो इस रूप में दुर्खिम ने इसको समझाने के लिए इस आधार पर समाज में दो प्रकार की एक्ता की रूप में दुर्खिम ने उसको समझाने का प्रयास किया जो जनसिंक्या के आधार पर और स्रम विवाजन के स्वरूप के आधार पर उन्होंने इस सामाजिक एकता या सामाजिक स्वरूप एक रूपता की इस तदी को समझाने का प्रयास किया तो इस आधार पर समाज में जो प्रकार की एकता का रूप जन्म लेते हैं दुर्खिम ऐसा मानते हैं और उसी रूप में उसको समझाने का प्रयास किया एक है यांत्रिक एकता और दूसरी है सावेवी एकता यांत्रिक एकता और सावेवी एकता ये दोनों ही एक्ता का ऐसा प्रकार है जिसकों की दुर्खिम ने जन्संख्या और सम्विभाजन के स्वरूब के आधार पर समझाने का प्रयास किया यांत्रिक एक रूपता यानि की मेकनिकल सॉलिडरिटी और सामाजिक जो सूदर्टा है सावेवी सूर्ब एकता है यानि की और गणिक सॉलिडरिटी मेकनिकल सॉलिडरिटी और और ऑर गणिक सॉलिडरिटी इन दोनों को ही दुर्खिम ने अलग-अलग रूपों में जन्सक्या के आकार और स्वाम व्याजन के सुरूप के आधार पर समझाने का प्रियास किया है अब यांत्रिक एक रूपता या मेकरिकल सॉलिडरिटी क्या है पहले हम इस पर बात करेंगे और आज हमारा टॉपिक भी इसी पर सबसे ज़्यादा केंद्रित रहेगा यांत्रिक एक रूपता वाले समाजों के लिए यांत्रिक समाजों के लिए दुर्खिम ने कहा कि जो सरल आदिम और प्राचीन समाज जो है जो प्रारभिक समाज रहे जो सरल है आदिम है जो प्राचीन है ग्रामिन समाज वर्तमान में के ग्रामिन समाजों से हम उसको नहीं समझ सकते वर्दबाद के एक रामिट समाज तो लगबग सहरी समाजों जैसे ही हो चुके हैं लगबग तो उसको हम उस आदार पर नहीं समझ सकते हैं लेकिन यांत्रिक समाजों को हम दुर्खिम जो मानते थे शरल और आदिम जो समाज थे, प्राचिन जो समाज थे, वो यांत्रिक समाज थे और उसी आधार पर उन्हें यांत्रिक समाज की विशेष्टाओं को भी समझाने का प्रियास किया है और यांत्रिक समाजों की विशेष्टाओं में सबसे पहली विशेष्टा है अविवेदीकरत या भेदभाव रहित समाज अविवेदीकरत या भेदभाव रहित समाज जैसा की नाम से ही इसपस्ट हो रहा है अविवेदीकरत या भेदभाव रहित समाज कौन से होते हैं क्या वर्तमान के ग्राविन समाजों को हम अविब्यदी करतिया भेदबावरहित समाज कह सकते हैं मेरा जवाब होगा नहीं कह सकते हैं इसलिए मैंने कहा कि वर्तमान ग्रामिन समाजों को हम उसके अंतरगत नहीं लें बलकि वर्तमान को नहां नहां लेकर प्राचीन जो हमारे सरल समाज थे जो आदिम समाज थे उनको हम यांतरिक समाजों के रूप में समझें जिसको दुर्खिमन अविब्यदी करति या भेदबावरहित समाज कहा है ये अविब्यदी करति या भेदबावरहित समाज वो थे जो प्रारभिक आदिम समाज थे जिनमें अगर आप देखें तो आईू लिंग या अनुए अनसिक्ता के आधार पर थोड़ी बहुत गैर बराबरी जिरूर पाई जाती थी जिसे छोटा है तो ये कर सकता है बड़ा है तो ये नहीं कर सकता है बड़ा है तो ये काम कर सकता है लिंग के आधार पर मेज़ आएं ये काम कर सकती हैं पुरुस ये काम करेंगे या चोटा मुटा उनकी कोई चोटी मुटी आनुवान सिक्ता के आधार पर थोड़ा बहुत कोई उच नीच हो जाए जिसे कबीले का मुख्या है तो वो उपर है बाकी लोग थोड़े उससे नीचे हैं पर बहुत ज़्यादा अंतर इनमें देखने को नहीं मिलता है चुकि मुख्या है तो भी वही काम कर रहा है और आम आदमी है तो भी वही काम कर रहा है सभी सभी काम कर लेते हैं सभी एक दूसरों के साथ हो जाते हैं तो बहुत ज़ादा इन में भेदबाव या बहुत ज़ादा इन में अंतर देखने को हमें नहीं मिलेगा सिवाए आयू या लिंग या छोटा मुटा कोई अंतर हो तो हमें दिखाए दे वरना इन में ऐसी चीज़े नहीं दिखाई देती है इनके विश्वासों में, वहवारों में इनकी सोच में बड़ी सामिता होती है परंपराओं के बड़े धनी होते हैं परंपराओं पर बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं व्यETषिवादिता का सरवता भाव पाय जाता है, सबी सब के लिए एक सब के लिए और सभी सब के दिए इस तरगी भावना नहीं पाय जाती है तो य सारी चीजिए जो हैं, वो एक परकार से हमें देखने को मिले का क्योई ग्रामिन समाजों में मतलब वर्तमान तो नहीं जो प्रारंबिक जो समाज रहे प्राचीन समाजों जो से इसकर आदिम या जंजात के समाज या प्राचीन प्रारंब जो सरल समाज थे उन समाजों को हम समझ सकते हैं कि इस रूप में जो है इनको हम मान सकते हैं कि ये हमारे यांतरिक समादों के अंतरगत आते हैं तो ये यांतरिक एक रुपता का एक बहुत बड़ा हमें यांतरिक समादों की बहुत बड़ी विशेस्ता हमें देखने को मिलती है दूसरे इनकी विशेस्ता है कि व्यक्ति का जिट्यक इस्थान है व्यक्ति का इस्थान कैसा है जुत्य किस्थान यानि कि व्यक्ति समाज से पहले नहीं व्यक्ति परिवार से पहले नहीं है व्यक्ति परंपरा से पहले नहीं है व्यक्ति सामुई हित से पहले नहीं है सबसे पहले यदि कुछ है तो वो है सामुहिक हित समाज का हित उसके बाद में व्यक्ति है तो व्यक्ति का दूसरा इस्थान है कहीं पर भी व्यक्ति वादिता की बात जहां पर है इंडिज्वल की बात है या एक व्यक्ति विसेश क्या सोचता है ये बहुत ज़्यादा important इन में नहीं पाये जाता है तो ये इसकी दूसरी भिशेष्टा है तीसरा है सामुहिक चेतना सामुहिक चेतना का प्रभुत्व होता है इन में आप सोचें कि सामुहिक चेतना क्या है किसको कहते हैं हम सामुहिक चेतना collective जो consciousness जो है collective lens जो है वो उसकी बात हम यहाँ पर कर रहे हैं एक व्यक्ति विशेश क्या सोचता है एक व्यक्ति विशेश किस रूप से लेता है वो अपने आप में क्या उसकी विचारधारा है ये बहुत important नहीं है बलकि समाज क्या सोचता है वो बहुत बड़ी बात है समाज के विच्वास उसकी जो संबेग है इसमें पते एक व्यक्ति की भागीदारी होती है और जो परंपराओं के आधार पर पीड़ी दरपीड़ी चला रहा है और जब कभी भी कोई व्यक्ति उस सामुहिक चेतना उस सामुहिक काम करने के तरीके पर कुश्चन मार्क लगाता है कोई संकाव खड़ता है तो उनको लगता था कि ये समाज को चुनोती दे रहा है ये हमारी समाज को सिरह चैलेंज कर रहा है और उसको जो है वो स्वीकार नहीं करते थे और बड़ी बेहरामी से बड़ी ताकश के साथ में उसको कुछलने का प्रियास किया जाता था तो सामुहिक चेतना की बात है जो पीड़ी दर पीड़ी जो चलिया आ रही है जो सभी लोग सोसते हैं उसी के आधार पर काम होगा एक विक्ति विसेस कैसे सोसता है वो बहुत इंपॉर्टन्ट नहीं है तो सामुहिक चेतना का जो प्रभुत्व है बहुत बहुत चरूरी इसमें देखने को मिलता है चौता है दमनकारी कानून की प्रतानता दमनकारी कानून अपने आप में बहुत इंपॉर्टन्ट होता है जैसा मैंने अभी कहा कि यदि कोई विक्ति सामुहिक चेतना के सामने परंपरा के सामने पीडिया जो पीडी तर पीडी जो परंपरा हैं चल रही है काम करने के तरीके चल रहे हैं उनके उपर कोई कुश्चन मार्क लगाता है उनके अगेस्ट काम करता है उनके जो नियम है उनके जो कानून है उसके खिलाफ जाता है तो फिर उसके साथ में दमनकारी कानून दमनकारी कानून जैसा की नाम से ही लग रहा है पूरी टाकत लगा कर उसको दबा दिया जाए उसको कुचल दिया जाए तो इस रूप में अगर हम देखें तो दमनकारी कानून की जो प्रदहनता है वो हमें इन यांत्रिक समाजों में देखने को मिलती है तो कुल मिलाकर इतना हम समझ सकते हैं कि इन समाजों में यानि कि जो यांत्रिक समाज होते हैं जो यांत्रिक एक रुपता लिये वे हैं जो सरलो और आदिम और प्राचीन समाज है इन समाजों में बहुत ज़्यादा जो है व्यक्ति का जो इस्थान है वो नहीं है और आज का अंतिम बिंदू है नैतिकता नैतिकता क्या है नैतिकता किसे कहते है नेतिक आच्रण या नेतिकता अपने आप में एक बहुत ही महतोपूर बिंदू आता है और कई जगाओं पर हम देखते हैं साब नेतिक आधार और दुर्खीम कहते हैं तो स्रम विभाज़ पूरा का पूरा का पूरा केता भी है कि जो है नेतिक कहीं नेतिक समाच की किसी नेतिक आशकता की पूर्ती करता है इस्रम विभाज़ ने तो बाईतिकता है क्या नेतिकता कहते किसे हैं अगर हम आमने सामने होते तो आप साइद प्रश्ट का कोई उत्तर भी दे रहे होते लेकिन यहां तो मुझे ही उतर देना है तो मैं ही सीधी सीधी बात बता देता हूँ आपको नैतिक्ता का तात्परिय कारी करने के उस तरीके के लिए है या कारी करने या सोचने के उस तरीके के लिए है जो समाज अपने व्यक्तियों के लिए अपने सद्शियों के लिए एक मांदंड त्यार करता है कि इस तरह से हमें काम करना चाहिए या इस तरह के से हमें काम करना पड़ेगा कई बार चाहिए की तक पड़ेगा भी होगा क्योंकि कठोड़ता से एक बात की जा रही है तो ये एक नैतिक कि कम से कम हमें ये तो हमारे समाज के लिए हमें करना ही हो गए ये तो एक नैतिकता होती है इंसान उनके इतनी नैतिकता तो बनती है यानि कि काम करने का ऐसा तरीका या सोचने का ऐसा तरीका या ऐसा जो कि समाच के द्वारे एक मांधंड दिर्धारित कर दिया जाता है कि अगर आप इस तरह से काम करते हैं तो यह सही है और इस तरह से काम करते हैं तो वो ठीक नहीं है तो कमसकम हमें इतना तो समाज के लिए करना ही चाहिए तो उसका नियुनतम जो उसकी प्रदानता जिसकी कारिय की किसी प्रदानता एक इतना तो कम से कम उस आदमी में होना चाहिए वो नहतिकता होती है नियुनतम जो मांदर्ड है नियुनतम जो आवशकता है या नियुनतम जो विचार है जो समाज के हित के लिए है सबी लोगों के लिए हितों के लिए हैं तो नैतिकता पर बहुत ज़्यादा बल दिया जाता है यांत्रिक इतावले जो समाज होते हैं उनमें सामजिक एकता का आधार नैतिकता होती है और चाहिए ये खर इस बात को हम मालने कि तो मैं यह समझता हूँ, यह तौझा जो है, आप तोड़ा दह्म से इसको पढ़िएगा, इसको समझेंगा, प्रयासकिये जगया, अगले अपने वीडियो में हम इस टॉपिक को जो है और आगे बढ़ाएंगे तब तक के लिए आगे दीजे धन्यवाद